आज की वीडियो में कितनी गाएं दिखा होगे जी पांच गाएं दिखाएंगे पांचो की पांचो ब्याई हुई ठीक है बाई और बाई कितने दूद की गाएं दूद 20 लेटर से लेके 24 लेटर तक की गाएं टीक है भाई और दाम की बात करें तो भाई कहां से start होंगे क्लाओ चासी दाम की बात करें, दाम असी यार भई गाई भी अपने पास है, ठीक है भई, एक लाख चासी यार अवड़ी जो बच्डी है, कम से कम 40 लीटर देगी, ठीक है भई, दूसरे ब्यात की है, ठीक है भई, पीछे भी उसके पाइपर की बच्डी है, जी कल शाम की जनी हुई, पाइपर करें जन्म धिया भई, इसकी भी जेर वगएरा कमप्लीट है, ठीक है भई, आपने पास वीडियो है, ठीक है भई, फैसी यार भी जा रूपे में घर पोंच करेंगे, तोब सकता ठीक है भई, दोस्तों, दूसरे ब्यात में भी एक ओर शान्दार फड़ी बच्ड को जनम दिया भाई जेर वगएरा इसकी भी कंप्लीट है पीछे इसके भी मेल काफ है जी मेल काफ है भाई दाम इसका क्या कर रही हो जी सत्च्री अकाल दोस्तों स्वागत करते हैं जी आपका अपने यूट्यूब चैनल रामगडिया फार्मिंग में दोस्तों आज आपके सा से गंगानगर रोड पर इनका गाव पढ़ता है और आज के वीडियो में आपको पांच गाएं ब्याई भी दिखाएंगे पांचों गाईों की जो डिटेल है वो अपने मंजीत भाई से लेंगे जो इस फार्म के ओनर है और जो भाई अपनी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो अपनी वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिया हुआ बैल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले हर नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तो दोस्तों आज के वीडियो में आपको पांच गाएं ब्याई मंजीत बाई सबसे पहले अपने गाम का एड्रस मुबाइल नंबर अपने फार्म का एड्रस शेर कीजिए जी गाम अपना है जी साइब सिंग वाला ठीक है जी जो अपना ये फारम है वो गुदारा डेरी फारम के नाम से ठीक है जी और शिरी गंगानगर आपको तैसील लगती है जिला और तैसील दोनों शिरी गंगानगर ठीक है जी शिरी करनपूर से गंगानगर रोड पर अपना फार पर रहती है दिख रही है जी मैं कवर कर रहा हूं गायों की वीडियो कम से कम 16-17 गाय आपके पास मुझूद खड़ी होंगे जिन ठीक है भाइ आज की वीडियो में कितनी गाये क्ती गाये की। थीक है बैइ और बैई कि तर्फ fijатकर लेकर prov क्रल्फेटर दे लोग देखने वाले बोलेंगे कि दाम बहुत जादा है खास करके श्री गंगा नगर के नहीं बाइसा पता है क्या दाम की बात पर दाम असी यार भाई गाई भी अपने पास है ठीक है बाई एक लाख प्यासी यार अवड़ी जो बच्डी है कम से कम 40 वीटर देगी ठीक है ब इतने दिन होगे भाई भाई को यह तो कल शाम को भी ठीक है बाई और पहले ब्यांत का मिल्क रिकोर्ड द्याना जी पांच गाए मनजीत बाई के पास सेल के लिए मजूद हैं पांचों की पांचों गाए ब्याई हुई हैं और भाई सबसे बड़ी बात है कि कोई milking करने व 30,000 रुपे से उस बच्चडी के दाम है जी और खुद फुल ब्रीड की बच्चडी है और जो इसके आगे जिस बच्चडी को जरम दिया वो ABS के पाइपर बुल के सेक्सर सीमन की बच्चडी है बाकी पशों की डिटेल है वो अपने मनजीत भाई से जाते हैं साथ की साथ प बच्चडी को जनम दिया जिसके हाइट लाजवाब है बाई फुल बढ़ी है जी और पहले ब्यात का मिल्क रिकोर्ड 32-32 पहले ब्यात में और कल जनी है मन्जीत भाई जेर वगेरा कम्पलीट है जी अपने वीडियो बनी है जेर की वीडियो है आपके बास अब किसी भाई यह वो पाइपर बुल किया थीक है बाई जराना भाई अब इसको दूसरे ब्यात में कल की जनी हुई है न बाई कल शाम की जनी हुई टोफ कलास हचेफ गाए जी दूसरे ब्यात में बच्चे को जरम दिया जी पीछे कितना दूद निकाल लेगी भाई अब की बार दूद है 40 से प्लस निकालेगी 45 भी निकाल सकती है 42 भी निकाल सकती है ठीक है जी मतलब आपने 40 लीटर बोल के देनी है वह तो बात सही है वह तो दूद तो डालने के उपरी डिपेंड करता है भाई बच्चडी की अभी से हाइट बहुत है जो पीछे इसके बच्चडी है देखने में लग रहा है कि 67 की बच्चडी है भाई इसका मोलबाव दूसरे ब्यात में पीछे पाइपर बुल की बच्चडी है बांदो बई जोस्तो आपको एक और फुल बड़ी गाएं दिखा रहे हैं जी बई डिटेल बताईए जी यह दूसरे ब्यात में आज सुभी बच्चे को जनम दिया जी अच्छा दूसरे ब्यात की है आज ही बच्चे को जनम दिया अच्छा के बच्चा कहा है पीछे बच्ड़ा इसके बच्चे की यह भी नवाब है दूसरे ब्यात में 28 लीटर दूद दिया ठीक है बई अब कि बार कितना दूद निकाल देगी अब की बार 34 35 लिटर राम से ठीक है बई आज ही जनिया पहले ब्यात का मिल्क रिकोर्ड क्या था था बई और भाई इसका दाम क्या कर रहे हो जी एक लाग पच्छी से जार रुपे की घर पोँच करेंगे दोस्तो हाइट लेंद बढ़ी है जी पीछे इसके फीमेल काफ सुरी मेल काफ है जी दूसरे ब्यात में बच्चे को जनम दिया इसके बच्चे को जनम दिया आज सुबही फिक्स अटर की गाएं है हाइट लेंथ की लाजवा बाइब बांदो आगे दोस्तों आपको एक और एच एफ गाएं दिखा रहे हैं बाई ये भी ब्याई हुई है कल शाम को यह भिए भाई इसके पीछे बच्चा के है जिकूर इसके बच्चडा गुर्त की बात किरें सो अकेला अकेला अचल लगा यह दोस्तों दूसरे ब्यात में ब्याई हुई है अब की बार ऑई कित्ता दूद निकाल देगी 27-28 लीटर दूज की गाएं हैं दूसरे ब्यात में जनी हुई है पीछे इसके मेल काफ है दाम भाई 85,000 की घर पोँच करेंगे 85,000 रुपे इसका मोलबाव करें और भाई एक बात और पूछना चाहूंगा अगर आपके यहां पर लोकल में किसी ने गाएं रखनी हो तो कितना लेस होगा जी वो तो 5,000 रुपे मतलब 80,000 रुपे की आप अपने फार्म से गाएद होगे जी ठीक 40,000 रुपे में घर पोँच करेंगे तो आपको एक और HF गाएं मजीत भाई ये भी वयाई होई है जी डिटेल बताइए जी आगे ये कल की वयाई है ठीक है भाई पीछे इसके मेन का बच्छबा है ठीक है जी पहले ब्याद में 24 लीटर दो दो पहले ब्यात का 24 लीटर मिल और बाई एक बात और पूछना बूल गया आप से जितनी भी गाएं आपने दिखाई है नेचर वाईज कैसे हैं दोस्तों दूसरे ब्यात में वही एक और शांदार एचेफ गाएं कली बच्चे को जनम दिया बाई जियर वगएरा इसकी भी कंप्लीट है पीछे इसके भी मेल काफ है जी मेल काफ है भाई दाम इसका क्या कर रही हो जी यह 85 85 यह रुपे की यह पहुंच करेंगे फारम का रेट रहेगा जी 80,000 रुपे कितना दूद निकाल देगी भाई अब की बार 27-28 लीटर दूद की गाएं पहले ब्यांत का मिल्क रिकोर्ड दिया ने जी इसने 22- 23 लीटर दूद पहले ब्यात में रखा हुए 55,000 रुपे में घर पहुंच करेंगे दूसरे ब्यांत की ब्याई हुई टोप कलास एच्चेफ गाएं जी बांदो भाई किता दूद निकाल देगी भाई पहले ब्यात में 23-24 लीटर दूद निकाल देगी पहले ब्यात की जनी हुई है जी पीछे इसके फीमिल काफ है दाम भाई इसका क्या कर रहे हो जी 80,000 रुपे में घर पहुच करेंगे और अगर लोकल के किसी बाई ने इनके फारम से ख्रीद नहीं हो तो 75,000 रुपे इनके फारम का रेट है जी पहले ब्यात में ब्याई हुई है जेर वगरा कम्पलीट है बाई बिल्कुल जी बिल्कुल जो इसकी मिलकिंग है वो बड़ी ठीक है बाई दोस्तों पांच गाई इनके पास सेल के लिए मजूद हैं जो सक्रीन पर आपके वो गाई दिखा रहे हैं 80,000 रुपे में घर पहुच करेंगे 500 किलोमेटर तक ट्रांसपोर्टेशन बीच में रहेगा जो रेट आपके साथ शेर की हैं जी बांदो बड़ी पांच गायों की डिटेल आपके साथ शेर कर चुके हैं पांचों गायों में से किसी भी गायों की मिलकिंग आपने करनी हो नंबर भाई का स्क्रीन के ऊपर चल रहा है आप ओनलाइन मिलकिंग भी इन गायों की कर सकते हो उपर आकर भी इन गायों की मिलकिंग कर से हो दो टा